सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहले न्यूस पाने के लिए घंटे को जरूर दबाए ये बिल्कुल फ्री है महिंद्रा और महिंद्रा अपनी पॉपुलर कार काव एक्स और नेक्स टी का एंट वर्जन लॉंच करने के लिए पूरी तरह से तयार दिख रही है लेकिन लॉंच से पहले भारतिय सडकों पर उसकी टेस्टिंग की जा रही है हाल ही में बैंगलोर की सड़कों पर टेस्टिंग के दोरान ड्राइवस पार्क ने उसे स्पोर्ट किया है बड़ी बात ये है कि जब महिंद्रा काव एक्स और नेक्स टी ए एम्टी को टेस्टिंग के दोरान देखा गया तो उसके उपर कोई कवर या स्टीकर नहीं लगा था हालं कि उसके पीछे में ए एम्टी का बेजिंग जरूर लगा था हाला कि इसमें कोई आस्चरे की बात नहीं है क्योंकि महिंद्रा काव एक्स और नेक्स टी ए एम्टी के डिजाइन या लुक में कोई बदलाव नहीं किया गया है और ये कार मार्केट में पहले से मौजूद है इसलिए इस पर कोई स्टीकर नहीं लगा गया था बता दें कि महिंद्रा काव एक्स और नेक्स टी के फेसलिपट वर्जन को 2017 में लॉंच किया गया था और अब इसे आटोमेटिक के साथ अपग्रेड किया जा रहा है डिजाइन की तरह ही महिंद्रा काव एक्स और नेक्स टी ए एम्टी के इंटीर में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है हाला कि क्योंकि कार आटोमेटिक है इसलिए इसमें गीर बॉक्स के लिए नए गीर लिवर लगे है स्पोट की गई महिंद्रा काव X और NXT AMT में मल्टी स्पोक अलोय व्हील और रिवर्स पार्किंग सेंसर लगे थे अनुमान है कि महिंद्रा काव X और NXT AMT के इंजन या अन्य कोई में कहने कल बदलाव नहीं किये जाएंगे अभी ये भी साफ नहीं है कि एंटी गिरबॉक्स पेट्रोल वेरियंट में मिलेगा या डीजल में महिंद्रा कव एक्स और नेक्स टी पेट्रोल वेरियंट में एक दशमलव लीटर का इंजन लगा है जो की 82 भी एचपी की पावर और 115 रियूटन मीटर का टॉर्क जेनरेट करता है इस इंजन को नस्पीड मैनुल गिरबॉक्स टेंडर्ड के और पर दिया गया है वहीं बात अगर महिंद्रा कव एक्स और नेक्स टी के डीजल वेरियंट की करें तो इसमें भी एक दशमलव दो लीटर का इंजन लगा हो जो की 77 भी एचपी की पावर देता है और 190 रियूटन मीटर तक की टॉर्क पैदा करने की ख्रमता रखता है इस इंजन में भी ट्रांसमिशन के लिए नस्पीड मैनुवल गिर बॉक्स टेंडर्ड के और पर दिया गया है बता दें कि महिंद्रा कव एक्स और नेक्स टी नसीटर और रसीटर मॉडल में भी उपलब्द है वैसे अभी एकदम सही अंदाजात तो नहीं है कि महिंद्रा कव एक्स और नेक्स टी एम्टी को कब लॉंच किया जाएगा लेकिन कचोंग की त्योहार का सीजन चल रहा और सभी कमपनिया अपनी नई गाडिया लॉंच कर रही है या अपडेट कर रही है तो संभव है कि मह महिंद्रा कव एक्स और नेक्स टी एम्टी को भी धीवाली तक लॉंच कर दिया जाए ओटोमेटिक के कारण महिंद्रा कव एक्स और नेक्स टी एम्टी के कीमते भी स्टेंडर्ड मॉडल से थोड़ी ज्यादा हो सकती है फिलहाल महिंद्रा कव एक्स और नेक्स टी की कीमत 4.68 लाख से शुरू होती है जो कि टॉप वेरियंट के लिए 7.76 लाख रुपे एक शोरूम दिली तक जाती है। कॉमेंट करके ज़रूर बताएं आपकी पसंद की कार कांसी है और दोस्तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना आपका एक लाइक मेरी बहुत हेल कर सकता है तो जल्दी से लाइक एक काले से बटन को नीला कर दो देना है।